सो गाइस आज की इस वीडियो में बात करेंगे पोको की तरफ से लॉन्च किए गए एक न्यू 5G smartphone की, और ये स्मार्टफोन आपको कम बजट में एक बढ़िया बेहतरीन स्मार्टफोन देखने को मिलेगा पोको की तरफ से। सो गाइस हम बात करें POCO M6 Plus 5G smartphone की। ये स्मार्टफोन आपको बजट सेगमेंट में देखने को मिलेगा और इसकी सेल 5 अगस्त से स्टार्ट होने वाली है फ्लिपकार्ट के through. So guys so guys सबसे पहले बात करते हैं POCO M6 Plus 5G smartphone के ऑफर प्राइस की। वैसे ही ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, लेकिन सेल स्टार्ट होगी 5 अगस्त से। Six G B one twenty eight G B के ऑफर प्राइस देखने को मिले हैं आपको ट्वेल्व थाउजेंड। वैसे ही ये स्मार्टफोन साढ़े तेरह हज़ार रुपये का है। दूसरा वेरिएंट होगा eight G B one twenty eight G B, जिसके जो प्राइस है वो चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे है, लेकिन ऑफर में ही आपको तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे का देखने को मिलेगा। तो काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे आपको POCO M6 Plus 5G smartphone के अंदर। क्या कुछ मिले जाएगा आपको इस स्मार्टफोन के अंदर, तो सबसे पहले बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पर आपको ग्लास फ्रंट देखने को मिलेगा, ग्लास बैक होगा और प्लास्टिक का मिडल का फ्रेम देखने को मिलने वाला है। तो बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया देखने को मिलेगी, जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं। डिजाइन भी काफी बढ़िया है। यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी डिजाइन से कोई भी शिकायत नहीं आएगी। और ये, ये स्मार्टफोन आईपी रेटिंग 53 के साथ भी लॉन्च किया गया है। बात करेंगे फ़ोन के डिस्प्ले की। डिस्प्ले मिलेगी आपको 6.79 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाले रेजोल्यूशन के साथ। यहाँ पर मिलने वाली आपको I P S L C display, वो भी वन ट्वेंटी गीगाहर्ट्ज़ के स्मूथ हाई रिफ्रेश रेट के साथ। लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको डिस्प्ले से कोई भी शिकायत नहीं आने वाली, चाहे कंटेंट वाचिंग हो और चाहे गेमिंग हो। यहाँ पर ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर मिलेगी आपको 550 निट्स की मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस। ब्राइटनेस के मामले में आपको शिकायत नहीं आने वाली। Three ninety six P P I pixel density मिल जाएगी, एच डी आर टेन प्लस की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी। ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले से कोई भी शिकायत नहीं आएगी। यहाँ पर सिक्योरिटी के तौर पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक की सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन 14 के साथ किया जाएगा लॉन्च। और यहाँ पर आपको हाइपर ओएस देखने को मिलेगा ऑपरेटिंग सिस्टम के तौर पर। और यहाँ पर आपको दो मेजर एंड्रॉयड अपग्रेड देखने को मिलेंगे, यानी कि आप एंड्रॉयड 16 तक अपग्रेड कर पाएंगे इस स्मार्टफोन को। तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर से कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। यहाँ पर three point five M audio jack देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं फ़ोन के मेन पार्ट यानी कि इसकी परफॉर्मेंस की। सबसे पहले बात करते हैं परफॉर्मेंस में, तो क्वालकॉम की तरफ से एक powerful gaming chipset Qualcomm Snapdragon 4 generation 2 A E यानी कि एसेलरेट एडिशन देखने को मिलेगा, जो कि फोर नैनोमीटर फैब्रिक में बनी हुई है। और यहाँ पर आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम पीक क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगी सीपी परफॉर्मेंस के तौर पर। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी, जिस प्राइस पर ये स्मार्टफोन आपको मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। L P D D R four X वाली रैम और U F S two point two version वाली स्टोरेज सपोर्ट देखने को मिलेगी। तो परफॉर्मेंस से बेफिक्र रहिए, परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी प्राइस बेस पर।
अगर बात करें कैमरे की तो डुअल रियर कैमरा देखने को मिलेगा, 108 मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा, लेकिन यहाँ पर आपको OIS की सपोर्ट देखने को नहीं मिलने वाली। एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा जो कि यूजलेस होने वाला है और 1080 पिक्सल पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। तो कैमरा बढ़िया है। एंड सेल्फी कैमरे की बात करें तो पंच होल के साथ मिलेगा आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर, जहां पर आप 1080 पिक्सल पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल प्राइस बेस पर कैमरा काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। बैटरी के तौर पर बात करें तो 5030 एम एच की बैटरी मिलेगी और बैटरी को चार्ज करने के 33 वाट फास्ट चार्जिंग की support and USB type C port मिल जाएगा आपको चार्जिंग के लिए एंड 33 वाट फास्ट चार्जर आपको फ़ोन के ही साथ देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं कलर ऑप्शन की, तो ब्लैक, पर्पल और सिल्वर तीन कलर देखने को मिलेंगे, तीनों के तीनों काफ़ी बढ़िया हैं। यदि आप कम बजट में एक अच्छा 5G smartphone खरीदना चाहते हैं, वो भी गेमिंग हो, तो आप इस फ़ोन की तरफ देख सकते हैं। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक और के साथ, तब तक के लिए thank you watching this video. जय हिंद।